आज है सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस और अगर आज के दिन आप astro strategy का यूज़ करके निफ्टी बैंक में सिर्फ एक लोट भी बाय करते तो आपको तीन हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट होता। अगर दस लोट बाय करते तो सैंतीस हज़ार का। तो चलिए अब मैं आपको इस स्ट्रेटेजी को निफ्टी बैंक में लगाकर दिखाता हूँ। वैसे astro strategy पर एक डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो पहले उसे देखना ताकि ये वाला वीडियो आपको और अच्छे से समझ आए। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एस्ट्रो की भाषा में मंडे को मून बोला जाता है, तो सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस को मंडे था, यानी मून का दिन। फिर मैंने आपको बताया था कि जब भी मून के दिन मार्स की डिग्री आए तो हमें इसकी एंट्री पर डायरेक्शन चेक करनी है, और मर्क्यूरी की डिग्री आए तो हमें इसके एग्जिट पर मार्केट से स्क्वायर ऑफ करना है।
तो सत्ताईस फरवरी को मार्स की डिग्री का टाइम था नौ बजकर पचपन मिनट से दस बजकर चौवन मिनट। वैसे आने वाले टाइम को यानी छह मार्च दो हज़ार तेईस को भी मार्स की डिग्री आएगी नौ बजकर बावन मिनट पर। तो इसको आप कहीं पर लिख कर रख लो या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर इस एक्सेल को मैंने अपने टेलीग्राम पर भी अपलोड कर दिया है, आप वहां से भी इसे डाउनलोड कर सकते हो।
अब मैं आपको निफ्टी बैंक में इस स्ट्रेटेजी को लगा कर दिखाता हूं।
तो हम इसमें पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम यूज कर रहे हैं। अब जो मार्स की एंट्री का टाइम है वो है नौ बजकर पचपन मिनट। तो अगर हम देखें तो नौ बजकर पचपन मिनट का टाइम आता है नौ पैंतालीस वाली कैंडल में, लेकिन नौ पैंतालीस वाली जो कैंडल है वो मार्स की रेंज से बाहर है, इसलिए हम दस बजे वाली कैंडल यूज करेंगे डायरेक्शन चेक करने के लिए। तो जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि डायरेक्शन चेक करने के लिए हम हाई लो चेक करते हैं।
अगर हाई ब्रेकआउट होता है तो इसका मतलब है कि मार्केट बुलिश रहने वाला है, और अगर लो ब्रेकआउट होता है तो इसका मतलब है कि मार्केट बियरिश रहने वाला है। तो सबसे पहले हम दस बजे वाली कैंडल का हाई चेक करते हैं, जो था उनचालीस हजार नौ सौ पिचहत्तर पॉइंट पैंसठ और इस कैंडल का लो था उनचालीस हजार आठ सौ सैंतालीस पॉइंट बीस। अब हमें इसमें दस पॉइंट का बफर लगाना था। हाई में दस पॉइंट जोड़ने थे और लो में से दस पॉइंट घटाने थे। तो दस पॉइंट जोड़ने पर हमारा हाई बना था उनचालीस हजार नौ सौ पिचासी पॉइंट पैंसठ का और लो बना था उनचालीस हजार आठ सौ सैंतीस पॉइंट बीस का। अब हमें बस अगली कैंडल में ये देखना था कि हाई पहले ब्रेकआउट होता है या फिर लो। तो अगली कैंडल थी दस बजकर पंद्रह मिनट वाली, जिसमें ना ही हमारा हाई ब्रेकआउट हुआ ना ही लो। फिर हमने साढ़े दस बजे वाली कैंडल देखी, इसमें भी ना ही हाई और ना ही लो ब्रेकआउट हुआ। फिर दस पैंतालीस वाली कैंडल में भी नहीं हुआ और फाइनली ग्यारह बजे वाली कैंडल में हमारा हाई ब्रेकआउट हो गया उनचालीस हजार नौ सौ पिचासी पॉइंट पैंसठ का। तो मैंने आपसे क्या कहा था कि अगर हाई ब्रेकआउट होता है तो इसका मतलब है कि मार्केट बुलिश रहने वाला है, तो इसलिए हम कॉल बाय करेंगे। अब मैं क्या करता हूं कि जो भी करंट मार्केट प्राइस चल रही होती है उसके दो सौ पॉइंट ऊपर का मैं कॉल बाय कर लेता हूं। आप कॉल अपने हिसाब से बाय कर सकते हो। मैंने इस केस में चालीस हज़ार सौ का कॉल बाय किया था
तो ग्यारह बजे वाली कैंडल में इसका प्रीमियम दो सौ पचपन चल रहा था। तो मैं मानकर चल रहा हूं कि आपने इसका एक लोट बाई किया तो इसमें आपकी इन्वेस्टमेंट थी छह हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये की। अब इसमें आपका स्टॉप लॉस क्या रहने वाला है, तो जब भी हमारा हाई ब्रेकआउट होता है तो हमारा जो लो होता है वो हमारा स्टॉप लॉस होता है। इसी तरह जब हमारा लो ब्रेकआउट होता है तो हमारा जो हाई होता है वो हमारा स्टॉप लॉस होता है। तो इस केस में हमारा हाई ब्रेकआउट हुआ था तो हमारा जो लो था यानी उनचालीस हज़ार आठ सौ सैंतीस पॉइंट बीस का, वो हमारा स्टॉप लॉस होगा। अब हमने मास की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग एंट्री ले तो ली, लेकिन अब हमारे लिए बेस्ट एग्जिट क्या होगी जिसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिल सके। तो हमारे लिए बेस्ट एग्जिट है प्लेनेट की डिग्री। तो जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब भी मून के दिन मर्क्यूरी की डिग्री आए तो हमें इसके एग्जिट पर एग्जिट लेना है। तो सत्ताईस फरवरी के दिन मर्क्यूरी का जो एग्जिट टाइमिंग था वो था एक बजकर पचास मिनट। तो आपको सही एक बजकर पचास मिनट पर एग्जिट ले लेना था। अब हालांकि इस केस में जो बेस्ट एग्जिट टाइमिंग था वो था तीन बजकर पंद्रह मिनट। अब अगर आपके पास एक से ज़्यादा लोड्स होते तो आप आधे लोड्स एक बजकर पचास मिनट पर स्क्वायर ऑफ कर देते और आधे तीन बजकर पंद्रह मिनट पर। तो अगर आप सवा तीन बजे स्क्वायर ऑफ करते तो उस वक्त जो कॉल हमने बाई किया था चालीस हज़ार सौ का, उसका प्रीमियम चार सौ तीन चल रहा था। तो आपने दो सौ पचपन में बाई किया और चार सौ तीन में स्क्वायर ऑफ कर दिया, यानी एक सौ अड़तालीस का प्रॉफिट। यानी सिर्फ एक लोट में ही आपका तीन हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट होता और अगर आपने दस लोट बाई किए होते तो सैंतीस हज़ार रुपये का।
अब अगली बार मार्स की डिग्री आने वाली है छह मार्च दो हज़ार तेईस को, तो मैं कल तक इस पर एक वीडियो अपलोड कर दूंगा ताकि आप छह मार्च के दिन के प्रॉफिट का फायदा उठा सको।
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में।